हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Study With Dular में। बच्चों, ये Class 6 का Science है और इसमें जितने भी चैप्टर हैं लगभग सभी चैप्टर काफ़ी लंबे हैं, तो इसीलिए इसमें एक्स्ट्रा कुछ भी बोलकर समय बिताया नहीं जा सकता है। Chapter 4 है और इसका, इस चैप्टर का नाम है sorting materials into groups, वस्तुओं को अलग-अलग समूह में बांट देना। तो यहाँ पे हम लोग इसको पढ़ना शुरू करते हैं। एक्चुअली मैं बतला दूं कि यहाँ पे ये पूरा चैप्टर जो है लाइन बाय लाइन में पढ़ूंगा नहीं, इसको ब्रीफली मैं पढ़ के इसको जो मेन इसमें जो पॉइंट्स दिया हुआ है, जो बातें बतलाई गई है उसी के बारे में बतलाऊंगा और इसका अंत में क्वेश्चन आंसर, इसको कीवर्ड्स दिया हुआ है उसको मैं सॉल्व कर दूंगा। तो यहाँ पे फर्स्ट में दिया हुआ है ऑब्जेक्ट्स अराउंड अस, वस्तुएं जो हमारे चारों ओर है। तो हम लोग कई तरह के वस्तुएं देखते हैं, जैसे खाने पीने की वस्तुएं हो गया, कपड़ा हो गया, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं और सारी चीज़ें बहुत ही वेराइटी में है, मतलब अलग-अलग चीज़ें हैं। तो इन वस्तुओं को हम हर जगह देखते हैं। वेराइटी ऑफ ऑब्जेक्ट्स एवरीवेयर, हर जगह बहुत सारी वस्तुओं को देखते हैं। We see around us a chair, block car, cycle, cooking utensils, books, बहुत सारे मतलब जो है कुर्सी बतलाया जा रहा है यहाँ पे, बैलगाड़ी, साइकिल, बर्तन जो जिसमें बर-, खाना बनाया जाता है, किताबें हैं और कपड़े, खिलौने, पानी है और स्टोन्स, पत्थर है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे चारों ओर हैं। और इसको all these objects have different shapes, colours and uses, सारे चीज़ों का जो है आकार, उसका रंग और उसको अलग-अलग प्रकार से उपयोग किया जाता है। सभी वस्तुओं का कई सारे प्रॉपर्टीज होते हैं, उसके आधार पे उसको, उसका एक ग्रुप बनाया जा सकता है। Look around and identify objects that are round in shape. तो जितने भी वस्तुएं आप आसपास में देखते हैं उसको, अ, एक गोल वस्तु जो होता है राउंड शेप में, तो उसके आधार पे आप अलग कर सकते हैं। और लिस्ट में include a rubber ball, a football and a glass marble. तो गोल वस्तु में आप रबर का बॉल ले सकते हैं, फुटबॉल ले सकते हैं और जो मार्बल होता है, गोली जिसको बोला जाता है, बच्चे खेलते हैं, तो उसको भी, तो वो भी गोल होता है। इन सा-, ये सारी वस्तुएं जो है वो गोल है। If you include objects that are nearly round, our list could also include objects like apple, oranges. तो इस तरह की गोल वस्तुएं अगर हम अपने चारों ओर के वस्तुओं में से लें तो उसमें से एप्पल भी आ सकता है, ये भी गोल होता है, और ऑरेंजेस, अर्थेन पिचर मतलब घड़ा जो है वो भी गोल होता है। इस तरह की बहुत सारी वस्तुएं होता है, जैसे कि यहाँ पे कई सारी वस्तुओं का पिक्चर दिया हुआ है। तो इतने सारे वस्तुएं यहाँ अलग-अलग है, इसका अलग-अलग प्रॉपर्टी है, इसको हम अलग-अलग समूह बना सकते हैं, इसके अलग-अलग गुण पे बना सकते हैं। We were looking for objects that are edible. इस, ये सारी चीज़ें जो है खाने पीने की चीज़ें हैं, तो खाने पीने की चीज़ें भी इस लिस्ट में आ सकते हैं। Might include all the items. तो जैसे कि यहाँ पे जो लिस्ट हम बनाएंगे, तो पहले जो चैप्टर 1 में हम जो पढ़े थे एडिबल्स थिंग्स, कई सारे खाने पीने की चीज़ें था, वो टेबल 1.1, 1.2 इंग्रेडिएंट्स के बारे में पढ़े थे, उसको भी इसमें शामिल किया जा सकता है। जो भी मतलब राउंड वस्तु होगा वो राउंड में सारे इसमें लिस्टेड हो जाएंगे। You might also find That sum those round shaped. तो इस तरह की जितने भी गोल वस्तुएं हैं वो लिस्टेड हो जाएंगे, वो सारे लिस्ट में आएंगे। Let's say we wish to make a group of objects that are made of plastic, buckets, lunch boxes, toys, water containers, मतलब ऐसी चीज़ें जो प्लास्टिक की बनी हुई हो उन चीज़ों का हम एक ग्रुप बना सकते हैं। प्लास्टिक का जितने भी वस्तु है उसका ग्रुप बनाने में हो सकता है कि बाल्टी जो है प्लास्टिक की बाल्टी हो गया, लंच बॉक्स हो गया, खिलौने हो गया, और पानी रखने के लिए जो कंटेनर जग वगैरह होता है वो सब हो सकता है, पाइप हो सकता है। इस तरह की कई चीज़ें जो है प्लास्टिक की जो बनी हुई होगी उसको एक ग्रुप में हम रख सकते हैं। इस प्रकार से कई तरीके से हम अलग-अलग चीज़ों का ग्रुप बना सकते हैं। In the above example we have grouped objects on the basis of their shape और the materials they are made from. या तो हम उन चीज़ों का ग्रुप जो है उसके शेप पे, उसके आकार पे बना सकते हैं, या वो किन वस्तुओं से बना हुआ है, किस मटेरियल से, किस पदार्थ से बना हुआ है, उसके हिसाब से उसको हम ग्रुप बना सकते हैं। All objects around us made of one or more materials. हमारे चारों ओर जो भी वस्तुएं बने हुए हैं तो वो अलग-अलग पदार्थ से बने हुए हैं, एक पदार्थ से बने हुए हैं या फिर एक से ज़्यादा पदार्थ से बने हुए हैं। किसी में प्लास्टिक यूज़ हो सकता है, कोई मेटल यूज़ हो सकता है। इस तरह से this materials में be glass, metal, plastic, wood, cotton, paper, mud और सॉइल। तो ये सारी वस्तुएं जो बनी हुई हैं उसमें अलग-अलग मटेरियल्स यूज़ हो सकता है। ग्लास हो गया, शीशा यूज हो सकता है, या कोई धातु, प्लास्टिक, लकड़ी, इस तरह की। Can you think of more examples of materials. तो इसमें से और भी एग्जाम्पल्स लिया जा सकता है मटेरियल का, जो भी वस्तुएं बनता है उसका। एक्टिविटी वन यहाँ दिया हुआ, let's collect as many objects as possible from around us. तो यहाँ पे अपने चारों ओर में जो भी वस्तुएं हैं उसको कलेक्ट करने के लिए बोल रहा है। बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को मिल जाएगा। Each of us could get some every objects from home and we could also collect some objects from the classroom. कुछ वस्तुएं जो है हमें घर से मिल जाएगा और कुछ वस्तुएं हमारे क्लासरूम में मिल जाएगा, और फ्रॉम आउटसाइड द स्कूल, और कुछ वस्तुएं जो है घर और स्कूल को छोड़ के बाहर से मिल जाएगा। इस तरह की वस्तुएं क्या हो सकता है, यहाँ पे दिया हुआ है जैसे chalk, pencil, notebook, rubber, duster, hammer, nail, soap, spoke of ये व्हील। तो इस तरह की कई सारी चीज़ें मिल सकते हैं। यहाँ पे जो नाम दिया गया है चौक हो गया जिसको खल्ली बोला जाता है और खड़िया भी बोला जाता है, पेंसिल हो गया, नोटबुक मतलब कॉपी हो गया, रबर जो मिटाने वाला होता है, डस्टर हो गया, हथौड़ी हो गया, नेल कांटी, साबुन और स्पॉक, चक्का का जो स्पॉक होता है वो हो गया, बैट हो गया। इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हम अगल बगल से प्राप्त कर सकते हैं। मैच बॉक्स दिया हुआ है, साल्ट, पोटैटो, कई सारे हैं। We can also list objects that can we think of but can not bring to the classroom. कई ऐसी चीज़ें हो सकता है जो जिसके बारे में हम सोच सकते हैं लेकिन उसको क्लासरूम में नहीं ला सकते। एग्जाम्पल के तौर पे दिया wall, tree, doors, tractor, road. तो ये सारी चीज़ें जो है जहाँ पे है वहीं रह सकता है, उसको हम उठा के ला नहीं सकते। दीवार है तो जहाँ का दीवार है वहीं रहेगा, पेड़ है तो पेड़ तो वहीं रहेगा, डोर्स दरवाजे हैं तो वहीं रहेगा, ट्रैक्टर वो गाड़ी है तो गाड़ी तो हम लोग ला नहीं सकते, रोड है उसको नहीं ला सकते। Separate all objects from this collection that are made from paper और वुड। और इसके अलावा जो कागज़ से जो चीज़ें बना हुआ है या जो चीज़ें लकड़ियों से बना हुआ है वैसी चीज़ों को हम फिर अलग ग्रुप बना सकते हैं।
This way we have divided all objects into two groups. इस तरह से हम लोग दो ग्रुप में वस्तु को बांट सकते हैं, जैसे कि जो पेपर का बना हुआ है उसका एक अलग ग्रुप हो जाएगा, एक लकड़ी का बना हुआ है तो उसका एक अलग ग्रुप हो जाएगा। One group has the objects that are made from paper or wood, while the other group has the objects that are not made of these materials. एक ग्रुप हम ऐसा बना सकते हैं जिसमें कागज़ और लकड़ी दोनों चीज़ें मिल के जो चीज़ें बनी हुई है उस तरह का एक ग्रुप बना सकते हैं, और एक ग्रुप ऐसा बना सकते हैं जिसमें ये दोनों चीज़ें ना हो। Similarly we could separate the things that are use for preparing food. और इसी तरह का कुछ ऐसी वस्तुएँ जिसको हम लोग खाना बनाने के लिए उपयोग करते हैं तो उसको भी इसी तरह से सेपरेट कर सकते हैं, अलग कर सकते हैं। अब इसके आगे दिया हुआ है let's be a little more systematic. हम थोड़ा जो है इसको और योजनाबद्ध तरीके से लेते हैं। List all objects collect in table 4.1। तो इस तरह के जो वस्तुएं हैं वो 4.1 टेबल जो यहाँ पे दिया हुआ है, इस तरह का ये टेबल को और आगे ले जाते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा एग्जाम्पल के रूप में लिखा हुआ है कुछ। Try to identify the materials that is one is of. और यहाँ कोशिश करते हैं कि जो वस्तुएं हमारे पास है वो किन किन मटेरियल से बना हुआ है। It would be fun to make this a large table. इस तरह का टेबल बनाने में हो सकता है कि हमें मज़ा आए। Collecting information about as many objects as possible. जितने भी चीज़ें हैं उसके बारे में वो किस वस्तु से, मतलब किस मटेरियल से बना हुआ है वस्तुएँ, उसको जो हम लोग को पहचानना है, जितना संभव हो सके पहचानना है। It may seem difficult to find out the material out of which some of these objects are made. तो ऐसा करने में आपको प्रॉब्लम हो सकता है कि आप किसी वस्तु को जो किस मटेरियल से बना हो सकता है आप उसको ना जानें। In such cases discuss with your friends, teacher and parents to identify the materials. तो ऐसे स्थिति में आप अपने दोस्त, शिक्षक से या अपने माता-पिता से डिस्कस कर सकते हैं कि वो चीज़ किस मटेरियल से बना हुआ है। तो यहाँ पे 4.1 टेबल जो दिया हुआ है, objects that the material they are made of. तो ये प्लेट हो गया जैसे थाली, तो ये किसी से बना हुआ है, स्टील से, ग्लास से, प्लास्टिक, एनी अदर थिंग, और दूसरी चीज़ों से बन सकता है। जैसे कि प्लेट होता है वो स्टील का प्लेट हो सकता है या शीशे का प्लेट हो सकता है या प्लास्टिक का हो सकता है। इस तरह से पैन, प्लास्टिक, मेटल, ये दो चीज़ों से बना होता है। इस तरह से कई सारे वस्तुओं का नाम लिख सकते हैं और यहाँ पे मटेरियल्स लिख सकते हैं जिससे वो बना हुआ है। और यहाँ पे एक्टिविटी 2 दिया हुआ है, यहाँ पे table 4.2 list some common materials, और यहाँ पे कुछ कॉमन मटेरियल्स को मतलब एक लिस्ट के रूप में बनाने के लिए कह रहा है। You can also add more materials. यहाँ पे जितने भी मटेरियल्स दिया हुआ है उसमें से और भी मटेरियल्स को जोड़ने के लिए कह रहा है। तो यहाँ पे अब बूझो के मन में कुछ आ रहा है, तो क्या आ रहा है यहाँ पे? बूझो वांट्स टू नो, बूझो ये जानना चाह रहा है whether we found some materials, कि हम लोगों ने पता किया कि कुछ मटेरियल्स, कुछ पदार्थ जो होते हैं that were use for making more than one type of an object, तो उससे जो है एक से ज़्यादा वस्तुएं बनाया जाता है या एक से ज़्यादा वस्तुओं को बनाने में उपयोग किया जाता है। तो निश्चित है कि कई सारे ऐसे मटेरियल हैं जो एक से कई सारे ब-, अलग वस्तुएं बनाया जाता है, एक ही वस्तु में उपयोग नहीं होता है, वो कई वस्तुओं में उपयोग होता है।
यहाँ पे 4.2 टेबल जो दिया हुआ है इसमें कई सारे वस्तुओं की ये लिस्ट दिया हुआ है और यहाँ पे बतला रहा है कि try and think of every objects you know. यहाँ पे जो भी वस्तुओं के बारे में आप जानते हैं उसका लिस्ट में ऐड करते जाइए। That are made mainly of this materials and list them in column two. तो कॉलम टू में वैसे वस्तुओं का जो इन्हीं मटेरियल से जो मटेरियल्स दिया हुआ है, ये वुड पेपर, इसी यही सब मटेरियल यूज़ करते हुए और भी कई सारे वस्तुएँ बनी हुई है, इसको यहाँ पे ऐड करना है। यहाँ पे what do you find from this table, इस टेबल को जब हम कंप्लीट करते हैं या कुछ और बड़ा बनाते हैं तो हम क्या पाते हैं। First we grouped objects in mainly different ways. सबसे पहले हम लोगों ने पाया कि जिन वस्तुओं का हम लोग ग्रुप बना रहे थे वो डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल से बना हुआ है, वो ऐसे वस्तुओं का ग्रुप बना रहे थे। At times an object is made of a single material. हो सकता है कि एक वस्तु जो है सिर्फ एक ही मटेरियल से बना हुआ हो, ऐसा हो सकता है। An object could also be made of many materials, और एक वस्तु बनाने में कई सारे मटेरियल्स का उपयोग हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है। And then again one material could be use for making many different objects, और एक मटेरियल का उपयोग करते हुए डिफरेंट डिफरेंट मतलब अलग अलग वस्तुओं को बनाया जा सकता है। तो एक मटेरियल से कई वस्तु बन सकता है। What decided which material should be used for making any given objects, किसी भी वस्तु को बनाने के लिए कौन से मटेरियल का यूज़ किया जाए ये कैसे डिसाइड किया जाता है, कैसे पता लगाया जाता है। It seems that we need to know more about different materials. तो हमें ऐसा लगता है कि इसको पता करने के लिए हम लोगों को और अलग-अलग मटेरियल की जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। तो प्रॉपर्टीज़ ऑफ मटेरियल्स, तो मटेरियल्स की प्रॉपर्टी जो उसका गुण होता है उसके आधार पर यह डिसाइड किया जाता है कि किस मटेरियल को किस वस्तु को बनाने के लिए उपयोग किया जाए। तो यहाँ पे हम लोग इसका प्रॉपर्टीज जो दिया हुआ है इसको पढ़ के देखते हैं। Have you ever wonder why a tumbler is not made a piece of cloth. कभी आपने ऐसा जानने का प्रयास किया कि एक कपड़े का गिलास क्यों नहीं बनाया जा सकता? Recall our experiments with pieces of cloth in chapter 3 and also keep in mind that we generally use a tumbler to keep a liquid. 3 class में हम लोग कपड़ों के बारे में पढ़े हुए हैं, उसमें कुछ एक्सपेरिमेंट भी किए थे, तो उसको ध्यान में रखते हुए अब ये गिलास लिक्विड को रखने के लिए उपयोग किया जाता है। तो क्या कपड़ों में, कपड़े में लिक्विड को रोका, therefore would it not be silly, यह जो है अगर हम लोग ऐसा करते हैं तो एक मूर्खतापूर्ण कार्य होगा, मतलब एक मजाकिया काम हो जाएगा। If we were to make a tumbler out of cloth, कि अगर हम इस तरह का काम करते हैं तो इस तरह का हास्यास्पद वर्क हो जाएगा। What we need for a tumbler is glass, plastic, metal और other such materials that we hold water. तो ग्लास हम ऐसे चीज़ों को बना सकते हैं, शीशा हो गया, ये प्लास्टिक हो गया, धातु हो गया, जिससे कि पानी को रोका जा सके। Similarly it would not be wise to use paper like material for cooking vessels. खाना बनाने के लिए उसी तरह से हम लोग, अ, भोजन का जो बर्तन है उसको पकाने के लिए कोई पेपर का हम लोग बर्तन नहीं बना सकते, अगर उसको बनाते हैं तो उसी तरह से एक मजाकिया काम हो जाएगा। ये पिक्चर में जैसे कि दिखाया गया है, यहाँ पे इस कपड़े में पानी डाला गया है और ये पानी सारा नीचे गिर गया है, गिरते जा रहा है। तो इस तरह से कपड़े का गिलास नहीं बनाया जा सकता।
We see then that we choose a material to make an object depending on its properties. तो हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि हम लोग मटेरियल को इस प्रकार के मटेरियल चूज करना है जो उसका प्रॉपर्टी उसके यूज पे डिपेंड करता है कि उसका क्या उपयोग हो रहा है। And the purpose for which the object is to be used, मतलब किस प्रकार से उसका उपयोग है उसी प्रकार का प्रॉपर्टीज़ वाला मटेरियल हमको लेना है ताकि जो है हमारा काम उसमें हो सके। So what are all the properties of material that would be important for their usage. तो सारे मटेरियल्स का जो प्रॉपर्टी होता है तो वो किस प्रकार से काम करेगा, वो क्या इसका इंपॉर्टेंस वहाँ पे है, तो उस पर डिपेंड करता है। Some properties are discussed here. तो किसी जो यहाँ मटेरियल है, कुछ मटेरियल का प्रॉपर्टीज़ उसमें क्या गुणवत्ता होता है उसके बारे में यहाँ पे डिस्कस किया गया है। तो हम लोग यहाँ पढ़कर देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पे दिया हुआ है appearance. Materials usually look different from each other. एक मटेरियल जो है दूसरे मटेरियल से different, wood looks very different from iron. एक लकड़ी जो है वो iron appears different from copper और एल्युमिनियम, और ये लोहा जो होता है वो तांबा और एल्युमिनियम से अलग दिखेगा। At the same time there may be some similarities between iron, copper and aluminium. और इसी तरह से हम लोग देखते हैं कि आयरन और कॉपर एल्युमिनियम में एक तरह का जो है समानताएं मिलती है, that are not there in wood, जो कि लकड़ी में हमें नहीं दिखाई पड़ता है। एक्टिविटी थ्री दिया हुआ है, collect some pieces of different materials, paper, cardboard, wood, copper wire, aluminium sheet, इस तरह से कई सारी चीज़ों को कलेक्ट करने के लिए बोल रहा है। Separate the shiny materials into a group, और जिसमें साइन है, चमक है, साइन मतलब चमक होता है, जिसमें साइन दिखाई दे रहा है उसको हम एक अलग ग्रुप उसका बना लेंगे। Now observe as the teacher cuts each material into two pieces and look at the freshly cut surface. जैसे कि यहाँ पे बतला रहा है कि आप स्कूल में इसका प्रयोग करते हैं तो टीचर जो है आपको कई वस्तुओं को काट काट कर दिखाएंगे। What do you notice, तो आपको क्या पता चलता है। Does the freshly cut surface of some of these materials appear shine, shiny? Uh, include these objects also in the group of shiny materials. कुछ वस्तुएं जो पहले से शाइनी दिख रहे हैं उसको आप अलग कर लेते हैं, और कुछ वस्तुएं जो शाइनी नहीं दिख रहे हैं उसको आप काटिए, और कटे हुए भाग को आप देखते हैं उसके सरफेस को अगर चमकदार दिख रहा है, शाइनी दिख रहा है, तो उसको भी चमकने वाले वस्तुओं के साथ ऐड कर दीजिए, उसको उस ग्रुप में मिला दीजिए। Do you notice such a shine और lustre in the other materials. तो आप देखते हैं कि इस प्रकार के दूसरे मटेरियल्स में भी इस तरह का साइन चमक जो है, लस्चर मतलब चमक होता है और साइन मतलब भी चमक होता है, तो उस तरह का मटेरियल में जो मटेरियल में पहले चमक नहीं दिख रहा था अब कटने के बाद दिखने लगा है, तो उसको भी उस साइड रख लेना है। Cut them any way as you can, मतलब किसी भी तरह से उन वस्तुओं को काट लेना है। Repeat this in the class with as many materials as possible and make a list of those with and without lustre. तो इस तरह से कई वस्तुओं को आप जो चमक में आ रहा है, जो जिसमें चमक है उसको आप एक तरफ कर लीजिए, और जो चमक नहीं है जिसमें आप उसको एक तरफ कर लीजिए।
Instead of cutting you can rub the surface of material with sand paper to see if it has lustre. अगर आप काट नहीं पाते हैं तो उसके जगह पे एक काम कर सकते हैं, उसको जो है सैंड पेपर से उसको एक खुरदरा पेपर आता है उससे आप उसको रब कर सकते हैं, मतलब रगड़ सकते हैं। रगड़ने के बाद उसमें चमक दिखने लगेगा। अगर वो मेटल होगा तो चमक दिखने लगेगा। इस तरह से भी कर सकते हैं आप। यहाँ पे देख रहे हैं ये मेटल है, इसको जब काटा गया है तो यहाँ पे लस्चर मतलब चमक दिख रहा है। Materials that have such lustre are usually metal, iron, copper, aluminium. इस तरह का जो जिसमें भी कटने के बाद चमक दिखाई देता है या रगड़ने के बाद चमक दिखाई देता है तो उसको मेटल बोला जाता है, उसको धातु के रूप में मतलब धातु बोला जाता है। एग्जाम्पल्स के रूप में यहाँ दिया हुआ है आयरन, कॉपर, एल्युमिनियम, ये सब जो है धातु है। Some metals often lose their shine and appear dull. कुछ धातु ऐसे होते हैं जो कुछ समय तक जो है वो चमक उसमें रहता है, लेकिन धीरे धीरे उसका चमक गायब हो जाता है। और इसके पीछे रीजन क्या है? Because of the action of air and moisture. तो उसके साथ जो है मॉइस्चर मतलब नमी और एयर जो होता है, एयर में भी नमी होता है, तो इसके वजह से ये सब उसके साथ जो है प्रतिक्रिया करता है और उसका जो है चमक डल हो जाता है। We therefore notice the lustre only on their freshly cut surface. तो वैसे पदार्थ का जो है, वैसे मेटल्स का चमक जो है हम लोग को कटने के बाद दिखाई देता है या रगड़ने के बाद। Visit an iron smith or workshop, look out for freshly cut surface of metal rod to see if they have lustre. तो ऐसा आप देख सकते हैं, अगर आप धातु को नहीं काट पा रहे हैं तो उसको जहाँ पे इसका काम होता है आयरन स्मिथ, जहाँ पे लोहार लोग काम करते हैं या किसी वर्कशॉप में जो, अ, मेटल्स को काटा जाता है, वहाँ पे अगर जाकर देखते हैं तो उसके सरफेस पे आपको चमक दिखाई देगा। उसके बाद यहाँ पे दे रहा है हार्डनेस। हार्डनेस मतलब हो गया कठोरता। तो कई वस्तु जो होता है कठोर होता है, कुछ सॉफ्ट होता है। When you press different materials with your hands, some of them may be hard to compress while other can be easily compressed. कुछ वस्तुओं को जब आप हाथ से दबा कर देखते हैं तो उसमें से कुछ जो है दब जाता है और कुछ जो है नहीं दबता है। Take a metal key and try to scratch with it the surface of a piece of wood, aluminium, a piece of stone. एक इसमें जो है इस यहाँ पे बतला रहा है कि आप एक मेटल का की, कोई भी मेटल का वस्तु ले लेते हैं, चाबी ले लेते हैं और स्क्रैच बनाने के लिए कह रहा है वुड में, एल्युमिनियम में, स्टोन मतलब पत्थर में, इस तरह से कई चीज़ों में इसमें स्क्रैच मतलब उसमें खुरचने के लिए कह रहा है। तो यहाँ पे किसी में आसानी से स्क्रैच बनाया जा सकता है और किसी में आसानी से नहीं बनाया सक-, बनाया जा सकता है। While some cannot be scratch so easily, मतलब जिस वस्तु में आसानी से नहीं बनाया जा सकता scratch, materials which can be compressed और scratch easily are called soft. तो जो वस्तु में आसानी से स्क्रैच बनाया जा सकता है या उसको, अ, कंप्रेस मतलब तोड़ा मोड़ा जा सकता है, तो वैसे वस्तु को सॉफ्ट वस्तु कहते हैं। और जिस वस्तु में some other materials which are difficult to compress are called hard, तो ऐसे वस्तु जिसको तोड़ा मोड़ा नहीं जा सकता है आसानी से, उसको हार्ड वस्तु कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल कॉटन और sponge is soft while iron is hard. तो यहाँ पे एग्जाम्पल में कॉटन और स्पॉन्ज को सॉफ्ट वस्तु के रूप में बतलाया गया है और आयरन को हार्ड वस्तु। In appearance material can have different properties, और वस्तुओं में उसके गुण के आधार पर वो अलग अलग तरह के दिखाई देते हैं। लाइक लस्चर, उसमें चमक हो सकता है, हार्डनेस कठोरता होती है, बी रफ और स्मूथ, या तो वो खुरदरा होता है वो, या फिर वो चिकना हो सकता है। Can you think of other properties that describe the of a material. आप क्या सोच सकते हैं वस्तुओं के अलग गुण के बारे में? अगर सोच सकते हैं तो फिर उसको डिस्क्राइब कीजिए, मतलब उसको जो है वर्णन कीजिए। सोलुबल और इनसोलुबल यहाँ पे दिया हुआ है। अदर प्रॉपर्टीज यहाँ पे जैसे बतलाया गया है कि सोलुबल एंड और इनसोलुबल। सोलुबल मतलब होता है घुल जाना और इनसोलुबल मतलब होता है नहीं घुलना। विलय और अविलय हिंदी में बोला जाता है इसको। एक्टिविटी फोर जैसे कि यहाँ कुछ इसके बारे में बतलाया गया है। Collect samples of some solid substances such as sugar, salt, chalk powder, sand and sawdust. यहाँ पे कुछ ऐसा वस्तु जमा करने के लिए कह रहा है, जैसे चीनी हो गया, नमक हो गया, चॉक पाउडर और बालू हो गया, इसके बाद लकड़ी का बुरादा जो होता है उसको। टेक फाइव ग्लासेस और पाँच ग्लास लेने के लिए कह रहा है, या फिर के लिए बीकर, इस तरह का कोई वस्तु ले लेना है। Fill each one of them about, इन सारी चीज़ों को पानी में डाल देना है अलग अलग लेकर के। Add a small amount spoonful of sugar to the first glass, पहला ग्लास में चीनी डाल देना है, सॉल्ट फिर दूसरा में डाल देना है। इसी तरह से सारे जो वस्तुएँ हैं उन सारे वस्तुओं को इस तरह से कंटेनर लेके उसमें पानी डालना है और उसको पानी में मिला देना है। Observe what happen to the substances added to water. अब ये सारी चीज़ें जो पानी में हम लोग मिलाए हैं, अब क्या हो रहा है, note your observation as shown in table, जैसे ये टेबल में दिया गया है। तो यहाँ पे उस तरह से क्या हो रहा है उसको एक टेबल यहाँ पे ये टेबल है। तो क्या हुआ, साल्ट जो है डिसअपियर कम्प्लीटली इन वाटर, तो पानी में कम्प्लीटली वो जो है अब दिखाई नहीं दे रहा है, गायब हो गया, पानी के साथ मिल गया। यू विल नोटिस, यहाँ पे जितने भी खाली स्थान दिए हुए क्या क्या हुआ उसके साथ, वो चीज़ें यहाँ पे भरने के लिए कह रहा है। You will notice that some substances have completely disappeared, और हम लोग को पता चलता है कि कुछ चीज़ें जो है पानी में पूरी तरह से घुल चुका है। और we say that the substances are soluble in water, तो इन, इन चीज़ों को हम कह सकते हैं कि ये पानी में घुलनशील है। Other substances do not mix with water and do not disappear even after we stir for a long time. और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो काफ़ी देर तक उसको पानी में घोलने के बाद भी वो नहीं घुलता है, वो जैसे के तैसे बना रहता है। This substances are insoluble in water, ये सारी चीज़ें जो है नहीं सकता। Water play important role in the functioning of our body because it can number of substances. पानी जो है हमारे शरीर में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, उसका बहुत ही अहम काम है। वो बहुत सारी चीज़ों को अपने अंदर घोलने की शक्ति रखता है, वो घोल लेता है अपने अंदर। Do liquid also dissolve in water, क्या लिक्विड जो है कोई दूसरा लिक्विड पानी में घुलता है? एक्टिविटी फाइव दिया हुआ है यहाँ पे और इसी के बारे में दिया हुआ, collect sample of vinegar, lemon juice, mustard oil और कोकोनट ऑयल, केरोसिन, इस तरह से कई सारे लिक्विड को ले लेना है। टेक ए ग्लास, Tumbler और fill it up of half of with water, इसको आधा पानी से भर देना है। Take new spoonful of one liquid to this and stir it well, और उसमें जो है एक लिक्विड को आधा चम्मच लेना है और फिर पानी में डालना है, उसको ठीक ढंग से घोल देना है। फिर स्टैंड फॉर फाइव मिनट, लगभग पाँच मिनट तक उसको घोलने के बाद छोड़ देना। Observe whether the liquid mix with water, और फिर देखना है कि क्या वो चीज़ लिक्विड के साथ, पानी के साथ वो लिक्विड घुला या नहीं घुला। Repeat the same with other liquid, और इसी तरह का दूसरे लिक्विड के साथ भी करते जाना है। तो यहाँ पे पता चलेगा कि कौन सा लिक्विड घुला और कौन सा लिक्विड नहीं घुला। तो यहाँ पे एक टेबल दिया फोर पॉइंट फोर, तो इसमें विनाइगर जो हम लोग पानी के साथ इसको मिक्स करते हैं तो ये मिक्स वेल मतलब पूरी तरह से घुल जाता है। लेमन जूस क्या घुलता है या नहीं घुलता है, इसको लिखना है, फिर यहाँ लिखना है, यहाँ लिखना है, केरोसिन घुलता है या नहीं घुलता है। इस तरह से हम लोगों को पता चल जाएगा कि पानी के साथ और दूसरा लिक्विड घुलता है या नहीं घुलता है। यहाँ पे इस तरह का ये पिक्चर दिया हुआ है, जो यहाँ पे घुल गया है इस तरह से दिखाई दे रहा है, जो नहीं घुला है पानी अलग दिखाई दे रहा है और ऑयल जो है अलग दिखाई दे रहा है। Some liquids mix well with water while, कुछ लिक्विड जो होता है पानी के साथ अच्छी तरह से घुल जाता है, जबकि सम अदर do not, और कुछ ऐसे होते हैं जो पानी के साथ भी नहीं घुल पाते हैं। मिक्स विथ वाटर, और कुछ जो होते हैं वो पानी के साथ बिल्कुल भी नहीं घुलते हैं, कुछ पूरे घुल जाते हैं और कुछ पूरे बिल्कुल भी नहीं घुलते हैं। फॉर्म ए सेपरेट लेयर, उसका एक अलग लेयर बना रहता है और वो पानी से अलग दिखते रहते हैं। अब यहाँ पे बूझो के दिमाग में या बूझो हम लोगों को क्या सजेस्ट दे रहा है। बूझो सजेस्ट, बूझो या सुझाव देता है that we also check if the liquids that we used in activity five, जितने भी लिक्विड को हम लोग एक्टिविटी फाइव में उपयोग किए थे तो हमें यह भी चेक करना चाहिए क्या mix well with some liquid other than water, क्या ये दूसरे लिक्विड के साथ एक लिक्विड जो है मिक्स होता है पानी को छोड़कर, पानी को छोड़कर एक दूसरा लिक्विड जो है दूसरे लिक्विड से क्या पूरी तरह से घुल पाता है। और यहाँ पहेली के मन में क्या आ रहा है, पहेली इज क्यूरियस टू नो, पहेली यह जानने के लिए उत्सुक है whether gases also dissolve in water, क्या गैस जो होता है पानी में घुलनशील होता है, क्या कई मतलब कई सारे गैस पानी में घुलनशील है। तो यहाँ पे नीचे बतला रहा है some gases are soluble in water whereas other are not, कुछ गैसें ऐसे हैं जो पानी में घुलनशील है, पानी भी गैस से मिलकर ही बना है, वेदर uh, लेकिन कुछ जो है वो पानी में घुलनशील नहीं है। Water usually has small quantities of some gases dissolve in it, कुछ मात्रा जो है पानी में गैस का घुला रहता है। For example oxygen gas dissolve in water is very important for the survival of animals and plants that live in water. यहाँ पे एग्जाम्पल के रूप में बतला रहा है कि पानी में ऑक्सीजन घुलनशील होता है और वह ऑक्सीजन जो है पानी में रहने वाले जीवों के लिए, उसके वाटर एनिमल के लिए और पानी में रहने वाले प्लांट्स के लिए, उसके जीवन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसकी वजह से वे ज़िंदा रहते हैं।
Objects may float or sink in water. Objects के कुछ दूसरे गुणों के बारे में बतला रहा है कि या तो वो डूब सकते हैं पानी में या फिर वो तैर सकते हैं। तो कई सारे वस्तु को हम लोग देखते हैं पानी में तैरने लगता है, कई सारे वस्तुएँ पानी में नहीं तैर पाते हैं, डूब जाते हैं। While doing activity 4 you might have notice that the insoluble solids separated out from water. जब आप एक्टिविटी 4 कर रहे थे उस समय आप लोगों ने ध्यान दिया होगा कि जो चीज़ें पानी में घुलनशील नहीं होता है, अघुलनशील होता है, वो पानी से अलग हो जाता है। You may have also noticed this with some liquids in activity 5। और आप लोगों ने यह भी ध्यान दिया होगा एक्टिविटी 5 करते समय कि जो लिक्विड पानी में नहीं घुलता है वो भी अलग हो जाता है। Some of this materials that did not mix with water floats, floated on, floated to the surface of water. तो जो चीज़ें, जो मटेरियल्स पानी में नहीं घुलता है वो उसके सतह पर तैरने लगता है। Other may have sunk to the bottom of the tumbler right. और कुछ ऐसे होते हैं जो, अ, उसके बॉटम में, उसके बॉटम में नीचे चले जाते हैं और वहाँ पे बैठ जाते हैं। मतलब कुछ जो है उसके सतह पे तैरते रहते हैं और कुछ मटेरियल्स होते हैं जो उसके बॉटम में जाके बैठ जाते हैं। तो ये बिल्कुल सही है। We notice many examples of objects that floats in water और सिंक। तो हम लोग इस तरह के कई ऐसे वस्तुओं का एग्जाम्पल ले सकते हैं जो पानी में फ्लोट मतलब तैरते रहते हैं और पानी में कुछ डूब जाते हैं। इस तरह के कई सारे एग्जाम्पल्स लिए जा सकते हैं। Dried leaves fallen on the surface of a pond. एक सूखी पत्ती जब एक तालाब के उसके पानी के सतह पर गिरता है, a stone that you throw into this pond, और तुम जब एक कंकड़ को उसी तालाब के पानी में फेंकते हो, few drops of honey that you let fall into a glass of water, और कुछ ये जो है शहद की बूंदें जो है आप एक ग्लास में पानी लेकर उस बूंद को जो है शहद को उसमें डाल सकते हैं। उसको डालकर देखिए कि क्या होता है। What happen to all of this, इन सारी चीज़ों को पानी में आप देखते हैं क्या होता है, कौन सा डूब जाता है और कौन सा उसे फ्लोट करते रहता है, तैरते रहता है। Bujo would like to give him 5 examples each of objects that float and those that sink in water. Bujo यहाँ पे जानना चाह रहा है, ऐसे 5 वस्तुओं का एग्जाम्पल्स के रूप में जानना चाह रहा है कि जो चीज़ें पानी में तैरती रहती हैं और जो चीज़ें पानी में डूब जाती है, ऐसे पाँच पाँच वस्तुओं को लिखने के लिए कह रहा है। What about testing this same materials to see if they float और sink in other liquids like oil. और इसी तरह की जो चीज़ें हैं वो किसी दूसरे लिक्विड में, जैसे कि तेल हो गया, उसमें क्या वो डूब जाते हैं या तैरते रहते हैं। तो इसको किस तरह से हम लोग एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। इसको एक्सपेरिमेंट करने के लिए काफ़ी सारा तेल लेना होगा और उसको जो है हम लोग को उसमें डालकर देखना होगा कौन सा तैर रहा है और कौन सा डूब जा रहा है। उसके बाद यहाँ पे मटेरियल्स का एक अलग प्रॉपर्टीज़ दिया हुआ है, एक अलग गुणवत्ता दिया हुआ है कि ट्रांसपेरेंसी, ट्रांसपेरेंसी क्या होता है। You might have played the game of hide and seek. हो सकता है कि आप लोगों ने आंख मिचोली का खेल खेला होगा, जिसको छुपा छुपी कहते हैं।
Think of some places where you would like to hide so that you are not seen by others. कि सोचिए कि आप किस तरह के जगह पे आप छुपते होंगे कि दूसरा व्यक्ति आपको देख ना सके। Why did you choose those places, और उस तरह के जगह जो आप क्यों चुनते थे, ताकि आपको कोई देख ना सके इसलिए चुनते हैं। वुड हैव ट्राइड टू, आप कोशिश क्या करते थे, किस जगह पे छुपने की कोशिश क्या करते थे। Hide behind a glass window, क्या आप किसी कांच के पीछे छुप, ऑब्वियसली नॉट, निश्चित रूप से ऐसा नहीं करते होंगे। As your friend can see through that and spot you, तो अगर आप किसी कांच के पीछे छिपते हैं तो आपका मित्र जो है आपको देख लेगा और फिर पहचान लेगा। Can you see through all the materials, क्या आप सभी मटेरियल्स के आर पार देख सकते हैं। Those substances और materials through which things can be seen are called transparent. वैसी वस्तुएँ जिसके आर पार हम देख सकते हैं उसको ट्रांसपेरेंट वस्तुएँ कहा जाता है, पारदर्शी वस्तुएँ कहा जाता है। जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल्स में दिया हुआ है glass, water, air and some plastics are examples of transparent materials. ये सारी वस्तुएँ जो है ट्रांसपेरेंट मटेरियल है, पारदर्शी वस्तुएँ हैं। Shopkeepers usually prefer to keep biscuit, sweets and other edibles in transparent containers of glass और प्लास्टिक। तो दुकानदार लोग को आप देखते होंगे इस तरह से जो है यहाँ पे इस ट्रांसपेरेंट ये डिब्बा है, इस पर वो लोग रखना पसंद करते हैं कि कस्टमर जो आते हैं उसको दिखाई दे कि इसके अंदर में क्या है और वो लोग इसको खरीद सकें। इस तरह का दिया हुआ है। और ऑन अदर हैंड, और दूसरी तरफ क्या है, there are some materials through which you are not able to see, और कुछ ऐसे वस्तुएँ होते हैं जिसके आर पार आप बिल्कुल भी देख नहीं सकते। This materials are called opaque, तो इन वस्तुओं को अपारदर्शी वस्तु कहा जाता है। You can not tell what is kept in a closed wooden box, a cardboard, carton और ए मेटल कंटेनर। तो आप एक लकड़ी के बक्से के अंदर और कार्डबोर्ड, कार्डबोर्ड एक कूट का जो बक्सा होता है वो हो गया, कार्टून हो गया, और या फिर मेटल का जो कंटेनर होता है उसके अंदर क्या रखा हुआ है वो आपको नहीं पता चलेगा क्योंकि उसके आर पार आप देख नहीं सकते हैं। Cardboard and metals are examples of opaque materials. लकड़ी हो गया, कार्डबोर्ड हो गया और मेटल का ये जो वस्तु हो गया, तो ये सारे जो है ओपेक्यू मटेरियल्स का एग्जाम्पल है, अपारदर्शी वस्तुओं का एग्जाम्पल है। Do you find that we can group all materials and objects without any confusion as either opaque और ट्रांसपेरेंट? तो इस तरह से हम लोग पता कर लेंगे कि कौन सा वस्तु ट्रांसपेरेंट है और कौन सा वस्तु ओपेक्यू है, और बिना कंफ्यूजन का हम लोगों को इसका अलग-अलग ग्रुप बना सकते हैं। एक्टिविटी 6 दिया हुआ है यहाँ पे, किस तरह से हम लोग बना सकते हैं। Take a sheet of paper and look through it towards a lighted bulb. एक पेपर लेते हैं और एक जले हुए बल्ब को देखने के प्रयास करते हैं उसके द्वारा। Make a note of your observation, तो आपने क्या देखा उसको लिख लेना है। Now put 2-3 drops, अब जो है उस पेपर में 2-3 बूंद Some of some oil and spread it. अब उसमें जो है पेपर में दो तीन बूंद तेल डाल देना है और उसको फैला देना है हाथों से। Look again towards the lighted bulb through that portion of the paper on which the oil has been spread. अब जो है जितने सरफेस तक ऑयल लगा हुआ है उस भाग से हम बल्ब को देखने का प्रयास करते हैं। Do you find that the bulb is more clearly, क्या अब जो है बल्ब को और साफ रूप से देख पा रहे हैं? विजिबल देन बिफोर, मतलब पहले से ज़्यादा क्लियर अब दिखाई देगा। But can you see clearly through the oiled paper, लेकिन क्या उस तेलीय पेपर से क्या आपको पूरा क्लियर दिखाई दे रहा है? Is everything on the other side it visible, paper के दूसरे साइड वाला जो भी चीज़ें हैं क्या साफ साफ आप देख पा रहे हैं? पर साफ साफ दिखाई नहीं दे रहा है। The materials through which objects can be seen but not clearly, वैसे वस्तु जिससे जिसके आर पार हम देख तो सकते हैं लेकिन पूर्णतः क्लियर साफ साफ नहीं देख सकते हैं, आर नोन एज ट्रांसलूसेंट। तो ऐसे वस्तु को ट्रांसलूसेंट पारभासी वस्तु कहा जाता है। Remember the oily patch on paper when we tested food items for presence of fats. याद कीजिए जब हम लोगों ने वसा को टेस्ट करने के लिए पेपर पे जो ऑयल डाला था तो वो जो पेपर जो बन गया था तो वो भी ट्रांसलूसेंट पेपर हो गया था, जहाँ पे हम लोग कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट्स को चेक कर रहे थे, तो वो भी जो है उसी के बारे में यहाँ पे बतला रहा है कि पेपर पे जो हम लोग ऑयल डाले थे तो उस पर भी जो है वो ट्रांसलूसेंट पेपर बन गया था। Can you think of some more examples of translucent material, और इसके और भी उदाहरण के बारे में क्या आप सोच सकते हैं? We can therefore group materials as opaque, transparent and translucent. अब हम लोग वस्तुओं को अलग-अलग ग्रुप बना सकते हैं उसके इस गुण पे, वो अपारदर्शी है, पारदर्शी है या पारभासी है, इस पर भी हम लोग उसको ग्रुप बना सकते हैं। पहली, suggest covering the glass of a torch with your palm at a dark place. एक अंधेरे जगह में आप टॉर्च के शीशे के ऊपर आप अपना हाथ रख लें, यहाँ पे जैसे कि रखा गया है, और फिर switch on the torch and observe the other side of the palm. अब जो उसको लाइट जला दीजिए और हाथ के दूसरे साइड में देखिए। शी वांट्स टू नो, वो जानना चाहती है, पहली क्या जानना चाहती है? वो जानना चाहती है whether palm of your hand is opaque, transparent और ट्रांसलूसेंट। तो वो जानना चाह रहे हैं कि हाथ जो है ओपेक्यू होगा, ट्रांसपेरेंट होगा या ट्रांसलूसेंट होगा। तो निश्चित रूप से वो हैंड बहुत तो दिखाई देता है, ब्लड जैसा रेड दिखाई देगा, लेकिन हैंड जो है वो ओपेक्यू ही होगा। We learn that materials differ in their appearance and the way they mix in water और अदर लिक्विड्स। तो हम लोग यहाँ पे कई सारी चीज़ें सीख चुके हैं, मटेरियल्स के अलग-अलग गुणवत्ता के बारे में सीख चुके हैं। सबसे पहले अपीयरेंस, वो दिखाई कैसे देते हैं, उसके बाद वो पानी में घुलते हैं या नहीं घुलते हैं, घुलनशील है या अघुलनशील है। They may float और सिंक इन वाटर, या फिर वो पानी में डूबते हैं या तैरते हैं। इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट गुण के बारे में वस्तुओं का हम लोग पढ़ चुके हैं। मे बी ट्रांसपेरेंट, ओपेक्यू और ट्रांसलूसेंट, या फिर हो सकता है वस्तुओं जो है वो ट्रांसपेरेंट मतलब पारदर्शी हो, अपारदर्शी हो या फिर पारभासी हो। Materials can be grouped on the basis of similarities और डिफरेंसेस इन देयर प्रॉपर्टीज। अब वस्तुओं को हम लोग इस तरह के समानता वाली ग्रुप में बना सकते हैं या इस तरह के जो समानता नहीं मिलेगा इसके अलग डिफरेंस ग्रुप में भी बना सकते हैं। Why do we need to group materials? हम लोग वस्तुओं को समूह में बनाने की आवश्यकता क्यों पड़ता है, इसका समूह क्यों बनाया जाता है? In everyday life we often group materials for our convenience. हम लोग रोज़ाना की ज़िंदगी में सुविधा हो इसीलिए हम लोग चीज़ों का ग्रुप बनाते हैं, मटेरियल्स का ग्रुप बनाते हैं। At home we usually store things in such a manner, और हम लोग घर में भी इसी तरह का ग्रुप बना के वस्तुओं को रखते हैं। Such as arrange helps us to locate them easily, ताकि हम उन वस्तुओं को आसानी से खोज सके, इसीलिए हम लोग वस्तुओं का एक जैसे वस्तुओं का ग्रुप बनाते हैं। Similarly a grocer usually keep all types of biscuit at a corner of his shop. एक दुकानदार जो होता है उसी तरह से सभी बिस्कुट का जो ग्रुप होता है एक जगह, मतलब दुकान के एक कोने में सारे बिस्कुट को एक जगह पे रखता है। All shops at another while grains and pulses are store at some other places. और उसी तरह से सभी साबुन को एक जगह पे रखता है और सभी अनाज दालों को जो है वो दूसरे जगह पे रखता है। इस तरह से उन लोग भी ग्रुप बना के अपने सामान को रखते हैं। There is another reason why we find such useful. इन वस्तुओं का एक समूह में रखना और भी दूसरा कारण हो सकता है। Dividing materials in group makes it convenient to study their properties and also observe any pattern in this properties. हम इन वस्तुओं को अलग-अलग ग्रुप बनाकर रखते हैं, इससे हमें इसके गुणवत्ता की स्टडी करने में हमारे लिए आसान हो जाएगा। We will study more about this in higher classes. और इसके बारे में, इसके गुणवत्ता के बारे में और भी हम लोग अध्ययन करेंगे, तो हायर क्लास में इसको अध्ययन करेंगे, ऊंचे क्लास में। तो यहाँ पे ये चैप्टर समाप्त हो गया है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। सबसे पहले इसमें कुछ कीवर्ड्स दिया हुआ है, तो इसका मैं आप लोगों को सोल्यूशन दे दूंगा। और इसमें इस चैप्टर में जो हम लोग पढ़े हैं इसके समरी यहाँ दिया हुआ है और यहाँ इसका एक्सरसाइज है। यहाँ पे इसका कुछ क्वेश्चन थ्री नंबर और फोर नंबर में यहाँ पे पल्स बतलाने के लिए कहा गया है। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ दिया हुआ है, सिक्स भी दिया हुआ है और सेवन में कुछ ओड यहाँ पे वर्ड दिया हुआ है जिसको छांट कर बतलाना है कि ये ओड वर्ड है।
तो आइए मैं आप लोगों को इसके जो इंपॉर्टेंस क्वेश्चन है उसका आंसर बना के दे देता हूँ। यह है चैप्टर 4 का क्वेश्चन आंसर। सबसे पहले इसमें कुछ कीवर्ड्स दिया हुआ है जिसमें से है hard materials which are difficult to compress are called hard substances such as iron, copper, etc. Insoluble substances do not dissolve in water even after stir for a long time. These are called insoluble substances. Luster, the shining of a material is called luster. For example, gold, silver, copper, etc. Materials, the matter of which an object is made is called materials such as steel, wood, glass, etc. Metals, materials that have shining or luster are called metals such as iron, copper, gold, etc. Opaque, materials through which we can not see anything are called opaque objects. For example, cardboard, wood, etc. Rough, materials that have uneven surface and feel rude on touching are known as rough surface. Soluble, substances that dissolve in water completely are called soluble substances. Translucent, materials through which objects can be seen partially are known as translucent objects. Transparent, materials through which objects can be seen clearly are called transparent objects. इसके आगे यहाँ पे क्वेश्चन आंसर दिया हुआ है। Name 5 objects which can be made from wood. Table, chair, bed, doors, block cart, etc. इसके अलावा और भी लकड़ियों से बनने वाली चीज़ों के नाम लिखा जा सकता है। Select those objects from the following which sign. यहाँ पे इतने सारी चीज़ों का नाम दिया हुआ है, तो साइन करने वाले ऑब्जेक्ट्स का नाम यहाँ पे आंसर में दिया हुआ है glass ball and steel spoon. जो मेटल का बना होगा वही साइन करेगा। Match the objects given below with the materials from which they could be made. यहाँ पे मैच करने के लिए दिया गया है, तो यहाँ पे डायरेक्ट इसका आंसर दिया गया है। बुक जो है पेपर से बनता है, टम्बलर ग्लास से, चेयर वुड से बनता है, टॉय प्लास्टिक से, शूज लेदर से बनता है। यहाँ कुछ चीज़ें ऐसा दिया हुआ है जैसे कि यहाँ पे बतलाया गया है कि जैसे बुक हो गया तो वो सिर्फ पेपर से ही बनेगा, लेकिन टम्बलर जो है वो प्लास्टिक का भी बन सकता है और ग्लास का भी बन सकता है। चेयर जो है वो प्लास्टिक का भी बन सकता है और लकड़ी का भी बन सकता है। इस तरह से कोई एक ऑब्जेक्ट को बनाने के लिए यहाँ पे दो मटेरियल का उपयोग किया जा सकता है। इसके आगे यहाँ पे है ट्रू फॉल्स पूछा गया है क्वेश्चन नंबर 4 में, इसका यहाँ पे आंसर दे दिया गया डायरेक्ट यहाँ पे फॉल्स ट्रू फॉल्स इस तरह से। Stone is transparent while glass is opaque, तो यहाँ पे फॉल्स है। Not a notebook has lustre while eraser does not, notebook में चमक होता है और इरेजर में चमक नहीं होता है, तो दोनों में ही चमक नहीं होता है, इसलिए फॉल्स है। Chalk dissolves in water, chalk जो होता है वो पानी में घुलता है, यहाँ जैसे बतलाया जा रहा है, लेकिन वो नहीं घुलता है, इसलिए फॉल्स है। A piece of wood floats on water, लकड़ी का एक टुकड़ा जो होता है पानी में तैरते रहता है, तो ये सही है। True. Sugar does not dissolve in water, चीनी पानी में नहीं घुलता है, ये गलत बतला रहा है, इसलिए फॉल्स दिया हुआ है। और यहाँ पे ऑयल मिक्सेस विथ वाटर, तेल जो होता है वो पानी में घुल जाता है, ये गलत है, पानी में नहीं घुलता है, false. Sand settles down in water, बालू जो होता है वो पानी में नीचे उसके बॉटम में बैठ जाता है, तो ये सही है, true. Vinegar dissolves in water, vinegar जो होता है वो पानी में घुल जाता है, तो बिल्कुल ये सही है, इसीलिए ट्रू दिया हुआ है। फाइव नंबर में given below are the names of some objects and materials, यहाँ पे कुछ ऑब्जेक्ट्स और मटेरियल का नाम दिया हुआ है, तो इसको ग्रुप में करने के लिए कह रहा है। ए नंबर में round shaped and other shaped, जो राउंड शेप का रहेगा वो एक, एक जगह पे एक ग्रुप में रहेगा और जो बच जाएगा वो दूसरा ग्रुप में चला जाएगा। जैसे बास्केटबॉल हो गया, orange, globe, apple and earth and pitcher, ये सब राउंड शेप का है और जो बच गया जैसे वाटर एंड शुगर, तो ये राउंड शेप का नहीं है। उसके बाद दूसरा प्रॉपर्टीज लेकर यहाँ पे ग्रुप बनाने के लिए कह रहा है ईटेबल्स एंड नॉन ईटेबल्स, खाने वाले चीज़ और खाने वाले नहीं जो होगा उस तरह का। तो water, orange, sugar and apple ये खाने वाली चीज़ आ जाएगा और नॉन ईटेबल्स में basketball, globe and earthen pitcher, इसको हम लोग नहीं खा सकते। क्वेश्चन नंबर सिक्स में यहाँ पे दिया हुआ है list all items known to you that floats on water, check and see if they will float on an oil और केरोसिन। तो यहाँ पे कुछ चीज़ें ऐसे बतलाने के लिए कह रहा है जो पानी में तैरते हो और ऐसा भी बत-, उसको चेक करना है कि वो तेल में वो तैर रहे हो या नहीं तैर रहे हो। Wooden block, paper, balloon, hair, plastic bottle, wooden logs, boat E T C will float on water. A few of these like hair, balloon can float on kerosene of oil. इनमें से कुछ चीज़ें हैं जो केरोसिन में या फिर तेल में वो तैरेंगे। Generally substances have less density than oil and water can float. जिसका डेंसिटी तेल या पानी से कम होगा वो सब जो है उसके सतह पे तैरना शुरू कर देंगे, मतलब तैरने लगेंगे। For example few types of wood have densities higher than oil but less than water, so it floats on water but not on kerosene. कुछ ऐसी लकड़ियाँ होता है जिसका डेंसिटीज तेल से ज़्यादा होता है और पानी से कम होता है, तो ऐसी चीज़ें जो है पानी में तैरते रहेंगे लेकिन तेल या केरोसिन में डूब जाएंगे। लास्ट क्वेश्चन यहाँ क्वेश्चन नंबर सेवन में दिया हुआ find the odd one out from the following. तो यहाँ पे ए नंबर में कुछ वर्ड्स का ग्रुप दिया हुआ है, तो इसमें से एक वर्ड जो है वो ओड है। तो इस तरह से यहाँ पे जो ब्लैक वर्ड कर दिया गया है ब्लैक कलर का, वो जो है ओड है। तो ये आंसर जो है, ये ब्लैक वाला वर्ड जो है वही आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग अगले वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।